कि स्थास्टी का नमस्ते स्लाम वालेकूं मैं तो डापना जस्कीर सिंग फिर तो हादिना नभी वीडियो रहके अधी वीडियो है जो बहुत ही सीरियस टोपिक ते हैगी है इसलिए हम ये वीडियो हिंदी में मनाएंगे क्योंकि कई जो जिनको पंजाबी आती होती है समझ व और ये बहुत ज्यादा सीरियस टोपिक है जिस पर आज वीडियो हम बना रहे हैं क्योंकि ये टोपिक बहुत ज्यादा रहा है बेदबाब मतलब बहुत ज्यादा प्रदेश के लोगों के बारे में उल्टा सिदा बोलते हुए कि वह चाइना किसे विडियों करते है अरुनाचल परदेश इंडिया के मैप में ही नहीं है वैसे ऐसे थोड़ा सा बहुत ज्यादा गल्स बोल रहा है परकम दोस्तों मिर्णा मैं पारस सिंग और आप देख रहें पारस ओफिश्य डूप चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बैटल गराउंड मोबाइल इंडिया के बारे में बात करने वाले हैं इंडिया के अंदर तो भाई साब लोंच तो होने दो पहले जिस चीज को अभ यह कहां के MLA है पढ़ लेते हैं पहले हम अरुनाचल परदेश ओके अरुनाचल परदेश के यह महाशे हैं इन्होंने रिक्वेस्ट की है नरेंदर मोदी जी से कि अलाओ मत करें बैटल गराउंड मोबाइल इंडिया को और यह इंडिया के सिक्योर्टी के लिए काफी खतर कंपनी मतलब और 300 से ज्यादा जो गेम है उनके अंदर शेयर मतलब पैसा इन्वेस्ट किया हुआ इन्होंने और टैंसेंड जो है वह हमारे जो डाटा है वह चाइनिस गोर्मेंट को दे सकती है ठीक है अपनी मर्जी से ही मतलब कुछ भी टैंसेंड को तो निकाल दिया बाई ऐसी कोई गेम ही है जिसके अंदर क्राफ्टर ना हो मतलब सो में से नबबे परसंट गेम्स में टैंसेंड के शेयर रहते हैं क्योंकि वह गेमिंग कंपनी है सबसे बड़ी गेमिंग कंपनी है तो उसके शेयर तो रहेंगे और इसने नोटीस के अंदर यही चीज़े लिखे हैं कि पब जी मोबाइल को ही रिलाउंच किया जा रहा है नेम चेंज करके गन के नेम तो चेंजी नहीं हो रहे हैं कौन सी कहां से इंफोमेशन निकाल रहे हो तुम हैं मतलब कुछ भी यहां पर हम पब जी वालों के साथ जुड़े हुए हमें ही नहीं पता भाई ग पता चल रहा है एक तो पहले इनकी पोटो हुआ धिखाता हम को या अंडिया के लग रहे हैं सही सभी बताना यह मुझे तो नहीं ज़ा नहीं लग रहा हैं जब LIKE इसके बाद इनकी बैनर ष Но div और उसके बाद हम अरुनाचल परदेश को मैप में सर्च करते हैं यहां पर मुझे अरुनाचल परदेश दिख क्यों नहीं रहा है और यार्य तो चाइना की साइड में है यह रहा कोने मैं अरुनाचल परदेश मतलब मैं यह चाइना वालोका ही है एक तरह से उनी के साथ ही है हलका फुलका टच होता है इंडिया में आता है आपने और यह भाई साब यहां पर दिली न्यू दिली पीम मोधी को ट्वीट कर रहे हैं इतनी दूर से भाई साब बहुत बढ़िया कि आपने ट्वीट करके हम आपके अभारिया आपने इतना हमारे देश के लिए सोचा बट आ बैन किया बैन करने के बाद अनबैन किया पैसे लेके अनबैन किया क्या उनको क्या मिलियंस डॉलर्स दे दिये क्या पबजी वालों ने वालों ने शर्ते रखी होंगी और उन शर्तों को पबजी वालों ने फोलो किया होगा जो जो डिटेल्स उन्होंने मांगी होंगी उन और 8 महीने बाद और कोई ललू बंजु आपके टूइट कर देगा तो इसके टूइट करने से कुछ हो जागा और सिटी हर सिटी हर में यह में होते हैं और मैं नहीं कहा था बहुन की वैल्यू नियुक्त मेरे की कई करने से कुछ नहीं होने ओप बाई मेरे मूर से कुछ गलत रिकल जागा छोड़ो मैं आप सब्स इतना ही बोलना चाहता हूं कि बाई देखो किसी के भी ट्वीट करने से कुछ नहीं होने वाला ठीक है ना जो करना है वो गौर्मेंट ने करना है और गौर्मेंट ने किया था ठीक है उसके बाद उन्होंने अप्रूबल दे दी तभी टीजर आ रहे हैं तभी ट्रेलर आ रहे है तभी गेम प्लेइंट पर आ चुकी है बस रिलीज होने वाली है प्रीजिट्रेशन चालू ओगई है बस रिलीज होगी इंस्ट्रोल ऑफ्चन आ जागा डाउनूड करके मोज करेंगे ठीके ना बाकी कुछ करने से कुछ होने वाला है मैंने नाम भी पहली बार सुना है यह ट्यूइट वगजा है यहें मुझे और ऐस तक यह दिखे है नहीं पिछले एक साल से गेम बैन है इन्हों ने कभी ट्वीट किया या मुझे नहीं बन आगे और भाई बन कर वालो देखते तुमारे करने से कितना कुछ हो जाता है बाई देखते हैं अगे क्या होता है मेरे साब से कुछ होने नहीं वाला इनके कुछ करने से बाकि मिल ते नेक्स वीडियो में मैंने जल्दी आपको मिलेगी प्लेय स्टोर पर बागी देखते क्या होता है तो आपने जैसे अभी वीडियो देखी इसमें वह पारस लड़का गोजाली हेट कर रहा है हमें शुरू से स्कूलों में भी सिखाया गया इंडिया इस कंट्री ऑफ डैवर्सिटी तो हमें मिल जूर के लाना चाहिए सारे हमारे भाई हैं बैने आंप तो जैसे हमारा स्कूल साहां पर भी रोस भी बोलते थे ओल्डियन सामें प्रदेस शिस्चर्स वाली राइन कई लड़के नहीं बोलते थे वह उनकी मर्जी है क्यों नहीं बोलते थे पर रेकिन हम सारे भाई-भाई हैं और यह बोलते हैं हमें यह इस थिखाया गया सारे भाई-भाई हैं पर रेकिन यह पारस ने उन्हें बहुत ज़्यादा नीच्चा दिखाने के लिए ऐसे वीडियो मनाईए कि वह बिलोंगी नहीं करते पर हम रुनाचर पर देश के लोगों के साथ हैं वह भी हमारे भाई हैं बिल्कुल जैसे कि उसने अरुनाचर पर देश के लोगों के बारे में बहुत ज़्यादा गल्स बोल रहा है पर रेकिन जैसे कि हमने सीखा है आप शुट नैवर भी जज़ड़ बाई रोमिट्स कवर तो इंग्रिश हमारी बहुत ज़्यादा वीक है तो पढ़के बोल रह अरुनाचर पर देश के लोग बहुत बढ़िया है वहां के वी सारे लोग मारे बाई ही है तो ऐसे उसे नहीं बोलना चाहिए था और जैसे ही यह वीडियो आई उसने एक शोरी की वीडियो डाल दिया पर वह वीडियो देखे फिर उसके बारे में बात करते हैं कर रहा हूं मैं मानता हूं मेरी गलती है अब इससे जादा मैं क्या करूँ फांसी लगा लूँ अपने आपको आप यह बताओ तो कल मैंने एक वीडियो प्लोड की थी जिसमें मैंने एक पॉइंट प्या के कुछ गलत बोल दिया था जिसके लिए मैं काफी शर्मिंदा हूं औ मैंने वीडियो के कमेंट में भी पिन कर दिया था अपना कमेंट कि मैंने गलती की है और मैं आगे से ध्यान रखूंगा इस चीज के लिए मैं उस तरह से उस बात को बोलना नहीं चाहता था जिस तरह से वो लोगों को दिखा है बट मेरी गलती है मैं मानता हूं मैं आप सभ था कि मेरे वह वर्ड यूज़ करने से इतने लोगों को प्रॉब्लम हो जाएगी अगर मुझे पता होता तो मैं कभी भी इस तरह का वर्ड अपनी वीडियो में यूज़ ही नहीं करता मुझे पता है मैंने गलती किया है और मैं इस चीज के लिए बहुत ही ज़्यादा शर्मि भी बंदे में को कमेंट कर रहे है मैं सबी को रिप्लाइ करने की कोशिश कर रहा हूं बट इतने ज़्यादा कमेंट आ रहे है इतना ज़्यादा हेट आ रहा है मेरी हर वीडियो पे गंदी गंदी गालिया मेरे फैमली को बुरा बला बोला जा रहा है मेरी गलती है मेरे को ग कल मैंने गुस्से में आके वीडियो बना दी थी, मैंने गुस्से में वीडियो बनाई और मैं कोई बड़ा इंसान नहीं हूँ, मैं अभी बच्चा ही हूँ, मेरे से गलती हुई है, मैं उस गलती को सुधारना चाता हूँ, मुझे एक मोका दो, और मेरे को इतना हेट मिल रहा मैं आप सबी से अपोलोजी कर रहा हूँ, मैं मानता हूँ मेरी गलती है, अब इस से ज़रे मैं क्या करूँ, फांसी लगा लूँ अपने आपको, आप ही बताओ, तीन चार साल से मैं वीडियो डाल रहा हूँ, अगर मैंने एक गलती की है, तो उसको सुधारने का मोका भी त ठोड़ो, ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगर बना पाऊंगा आगे वीडियो तो, तो जैसे कि आपने अभी यह वीडियो देखी कि वो कैसे सोरी बोड रहा है, यह मुझे सोरी नहीं जादा लग रही, यह मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे वो कोई किसी पर आ देखा था और शायद स्कृट्स भी रहा था या रोडिस था पता नहीं हुआ, उसमें निकिल चिनपा कहता हुता है कि आस वो कहता हुता है, और सोरी से इंट्रेट ओपनिशमेंट इस नेवरा सोरी, वो मतलब ऐसे मेरे को लाइन याद नहीं हा रही, कि मतलब किसी की डर की की वज़े से सोरी बोल रहा है उसने, और सोरी भी ऐरो रहा है, यसी कार रहा हूं वो मैंने उसकी वीडियो देखिश तो मुझे को चार अपड़ी देखनी पड़ी कि उसने वो वीडियो भी पैसे कमाने के दिए कि मतलब बहुत ज्यादा उयरा हो जाए मैं så refuse जिकारuk लोगों को ऐसे कंपेर करके किसी और कंट्री के साथ तो वो ऐसे पूल नहीं है. जहां हम टेक्नोलजी में इतनी आगे बड़ रहे हैं और यह लोगों की सोच की वज़े से ही हम जदा पीछे जा रहे हैं, इसे लोग हमारे देश को पीछे लेके जा रहे हैं. इनकी नीची सोच की वज़े से ही कि वो ऐसा दिखता है तो ऐसा होगा, ऐसे है तो ऐसे होगा तो मतलब जो लोग हमारे इंडिया को पिछे लेकर जा रहे हैं इनकी वज़े से इंडिया आगे नहीं बढ़त पा रहा है इनकी ऐसी सोच के का तो इसी वीडियो के बाद उसने जब सो रही की वीडियो डारी आज लेकि उसकी मम्मी की वीडियो आई है कि उसमें वो रो रहा हैं और नो Okehन जोLabरा की पूलीस बाले उसको उठा के देगे हैं नमस्ते आप सब से मैं हाथ जोर के माफ bị मंगना चाहती हूं पारस की मम्मी मैं बोल रही हूँ कल पारस ने एक वीडियो डाला हुआ था उसने कुछ उसमें गल्त बोल दिया मुझे नहीं पता था कि वो इस तरह का वीडियो बनाया है और जब मुझे पता लगा तो बहुत मुझे भी दूख लगा कि वो ऐसा लवज क्यों बोला जो भी बोला गल्त बोला उसके लिए मैं भी माफी मांगती हूँ सभी से माफी मांगती हूँ जो भी उससे गल्ती हुआ वो बच्चा है उसे माफ कर दीजिए अभी थोरी देर पहले अभी दो मिनट हो रहा है कुछ लोग घर पे आये थे और पारस को उठा के ले गए हैं ये बोलके कि हम चोंकी से आये हैं मुझे वहां से पुलिस ने भेजा हुआ है मुझे नहीं पता कि वो लोग कहां मेरे बचचे को ले के गए मेरा एक ही बटा है मेरे इस दुनिया में उसके अलबा कोई भी नहीं है ना उसका पापा है न और कोई सहारा है मेरा मेरे लिए वह जोई है उसके लिए मैं हूँ वसκε मैं आप सबसे यही बिंती करना चाहते हैं क कि मेरे बेटे को माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए, आप लोग सब मिलके, बहुत सुभों से परेसान भी था, बहुत दुखी भी था, और दुख वाली बात भी है, अभी लेकिन मुझे नहीं पता कौन उठा के लिए गया मेरे बच्चे को, अब सबसे हांद जोर के बिंती क करते हूं कि मेरे बच्चे को माफ कर दीजिए, आगे से ऐसी गलती नहीं होगी, तो जैसे कि आपने सुना ही होगा कि उसकी ममी रो रही है, और कह रहे हैं कि उसकी ममी, उसको उनके बेटे का पुलिस वाले ले गया है, तो पता नहीं अब क्या होगा, पुलिस को एक्शन र माना ही था क्योंकि वो एक गेम, उसकी ममी ने का है कि उसके फादर भी नहीं है, और वो ही अके लाइन का घर चलाता है, शायद पता नहीं अब ये बात सच्चा है कि नहीं, तो उसने ये सब कुछ ऐसे सोचा होगा कि मैं वायरल हो जाओंगा, पर इतना ही सोचा होगा कि मै पुलिस भी लेजेगी और इतनी हेट फैला दूमा मैं, उसने शायद अंजाने में ऐसी गलती कर दिया है, पर लेकिन जब उसने सोरी बोली तो ऐसा लग रहा है कि वो बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं कर रहा अपनी बात को, तो पता नहीं अब जो होगा पुलिस कर रहेग जब एक रिष्टदार ही है हमारे सब के पूर्वर सेमी से जैसे मतलब शुरू में कहते हैं दो बंद एक बंद आयसा वहां से आके आगे होई, तो मतलब सारे हमारे रिष्टदार ही हैं, तो ऐसे कोई भी हेट मत फिलाओ, और बस आज की वीडियो के इतना ही, ऐसे कोई वी दुनिया क्या के सोरिया मांगते फिरें, तो ऐसा काम कभी ना करें जिन्दकी में कि आपके माबाप ऐसे सोरी मांगे शरया हम सबसे कि बाफ कर दो हमारा बेटेर से करती हो भी, तो ऐसे काम हमें कभी नहीं करने चाहिए, बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू वाचिंग, बस इस वीडियो को जाज से ज्यादा शेयर करो, ताकि पता लगे कि ऐसे कोई ना करें, आज के बाद कि ऐसे भी हो जाता है, मतलब ऐसे अन जाने में किसी से हेट भी पैल जाती है, बहुत कुछ हो जाता है अन जाने में, तो इस वीडियो को चाहिए, आप बड़े यूट्यूबर रखते तो मैंने भी एसे मैं इतना बड़े यूट्यूबर होनी अभी तो इसका नाम नीदी रखा है हमने इसका नाम क्योंगे पींक अधर के पींक अलवे क्यों गई फिल्क तो पस थैंक बस नहीं लाद दिए